Hello students, welcome to the Future Academy. We are here for a better future. Let's learn, let's start the video. So आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में चैप्टर नंबर सिक्स है आपका कालिदास का प्राणी प्रेम और उसका जो स्वाध्याय है वो पूरा स्वाध्याय हम देखने वाले हैं। ये जो स्वाध्याय है हम दो पार्ट में देखेंगे। पार्ट वन में हम तीन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, उसके अगले पार्ट में हम question number four five six और जो ग्रामर बचता है उसको हम सॉल्व करेंगे। तो अगर आपने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है, ऊपर जो आई बटन दिखाई दे रहा है उसको क्लिक करोगे तो वहाँ से आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। चैप्टर को पढ़िए, समझिए, उसके बाद स्वाध्याय करेंगे तो ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाएगा और आसानी से याद भी रह जाएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित प्रश्नों के दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। यानी यहाँ पे आपको एमसीक्यूज दिए गए हैं और इन एमसीक्यूज में से आपको वहाँ पे ऑप्शन जो है उसमें से सिलेक्ट करना है कि आंसर कौन सा सही है। नंबर वन, हरिण शावक इनमें से किसके बाणों से घायल हुआ था? मल्लिका के, ऑप्शन ए है कालिदास, ऑप्शन बी है मल्लिका, ऑप्शन सी है दंतुल, ऑप्शन डी है अंबिका। तो इनमें से किसने बाण चलाया था या फिर किसने उसको घायल किया था, किसके बाणों से वह घायल हुआ था? तो कौन सा आंसर आएगा? आंसर आता है सी ऑप्शन, दंतुल। दंतुल के बाणों से हरिण शावक घायल हुआ था। ठीक है। नंबर टू, कालिदास हरिण शावक के अंगों पर डैश का लेप लगाना चाहता है, यानी किस चीज़ का लेप लगाना चाहता है जिसके उसको राहत मिले। ऑप्शन आपके पास है दवाई लगाना चाहते हैं, ऑप्शन बी तेल, ऑप्शन सी है मरहम, ऑप्शन डी है द्रुत। ओके, तो यहाँ पे किसका लेप लगाना चाहते हैं तो आंसर आता है ऑप्शन ड या जो भी डी है द्रुत। द्रुत यानी होता है घी। ओके, तो कालिदास हरिण शावक के अंगों पर घी लगाना चाहते हैं, द्रुत का लेप लगाना चाहते हैं ताकि उसको जल्दी से आराम मिले, राहत मिले और वो जल्दी से रिकवर हो सके। ठीक है। नंबर थ्री, मेरी वेशभूषा इस बात का परिचय देती है कि मैं यहाँ का निवासी नहीं हूँ। यह वाक्य कौन किससे कहता है? मेरी वेशभूषा इस बात का परिचय देती है कि मैं यहाँ का निवासी नहीं हूँ, ये कौन किससे कहता है? ऑप्शन आपके पास है अ कालिदास दंतुल से कहते हैं, ऑप्शन ब है दंतुल कालिदास से कहता है, क मल्लिका दंतुल से कहती है, या ड दंतुल मल्लिका से कहता है। तो ऑप्शन कौन सा सही आता है? तो इसमें आएगा ऑप्शन ब is a correct answer. Dantul कहता है। दंतुल एक राजपुरुष है और वो कहता है कि मेरी वेशभूषा इस बात का परिचय देती है कि मैं यहाँ का निवासी नहीं हूँ, यानी मैं आपके क्षेत्र का निवासी नहीं हूँ, मैं कहीं किसी राज्य से आया हूँ, इस वजह से दंतुल कालिदास को यह कहता है। ठीक है। देन नंबर फोर, उज्जैनी की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति कालिदास को किस लिए जानता है? यानी वहाँ के लोगों को कालिदास कौन है ये पता है, किस वजह से जानते हैं वो आपको बताना है। उन्होंने देखा नहीं है कालिदास को, लेकिन किसी चीज़ की वजह से वो जानते हैं। कौन सी चीज़? ऑप्शन ए है ऋतु संहार के लिए, ऑप्शन बी है गीत संहार, ऑप्शन सी है संगीत संहार, ऑप्शन ड यानी डी है नाट्य संहार। तो कालिदास ने ऋतु संहार नाम का एक लेख लिखा था, एक पुस्तक लिखी थी, और उसी वजह से उज्जैनी की राज्यसभा के जो प्रत्येक व्यक्ति को इसके बारे में पता है कि ये कालिदास ने लिखा है और इस वजह से वो उनको जानते हैं, एज अ लेखक जानते हैं, लेकिन पर्सनली उन्होंने कभी कालिदास को देखा नहीं है। ठीक है, देन नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू आएगा अब। निम्नलिखित प्रश्नों के एक वाक्य में उत्तर लिखिए, यानी आपको एक वाक्य में उत्तर लिखना है। नंबर वन कौन सा है देख लेते हैं। कालिदास कौन थे? तो आपको पता है कालिदास कौन थे। कालिदास, उत्तर आता है कालिदास संस्कृत भाषा के महान साहित्यकार थे। नंबर टू, हरिण शावक किसके बाणों से घायल हुआ था? तो आंसर आता है हरिण शावक दंतुल के बाणों से घायल हुआ था। जैसे हमने एमसीक्यूज में देखा, हरिण शावक दंतुल के बाणों से घायल हुआ। नंबर थ्री, कालिदास हिरण को कहाँ ले गए, कहाँ लेकर जाते हैं? आंसर आता है कालिदास हिरण को मल्लिका के घर ले जाते हैं, ले गए। नंबर फोर, अंत में दंतुल ने कालिदास को कैसे पहचाना? अंत में दंतुल कालिदास को कैसे पहचानता है? तो उत्तर आता है अंत में दंतुल मल्लिका के द्वारा परिचय पाकर दंतुल ने कालिदास को पहचाना। जब मल्लिका कहती है कि ये कालिदास है तब दंतुल पहचानता है, अदरवाइज वो पहचानता नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री आता है, निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। नंबर वन कौन सा है? नंबर वन, माँ के रुष्ट होने के पीछे मल्लिका क्या अनुमान करती है? किस वजह से उनकी माँ उससे नाराज है, ऐसा वो क्या अनुमान लगाती है? तो उत्तर आता है मल्लिका कालिदास के साथ बरसात में बाहर गई थी। वो बारिश की सीजन, बारिश चल रही थी और वो वहाँ कालिदास के साथ बाहर गई थी, इसलिए वह बुरी तरह से भीग कर लौटी थी। मल्लिका अनुमान करती है कि माँ की रुष्ट होने का यही कारण है, यानी उसकी माँ अगर जो नाराज़ है उससे तो इसी वजह से कि बरसात चल रही थी और वो कल कालिदास के साथ बाहर गई थी, जंगल में गई थी, इस वजह से उनकी माँ वो अनुमान लगाती है, वो अपने ही मन में सोचती है कि शायद इस वजह से मेरी माँ मुझसे नाराज है। ओके, नंबर टू, दंतुल कौन था, वह मल्लिका के घर कैसे पहुंचा? तो इसका उत्तर आता है दंतुल उज्जैनी की राज्यसभा का एक राजपुरुष था, उसके बाणों से हरिण शावक घायल हुआ था। घायल हरिण शावक अपनी जान बचाने के लिए कालिदास की गोद में आज आ गया था। कालिदास उसे लेकर मल्लिका के घर गए थे। रास्ते में हरिण शावक के टपकते खून को देखते हुए राजपुरुष दंतुल अपने शिकार को खोजते हुए मल्लिका के घर पहुंचा था। यानी क्या होता है, वह कैसे पहुंचता है, पहले कौन था, तो वो एक उज्जैनी की राज्य का एक राजपुरुष था और वो मल्लिका के घर कैसे पहुंचा, तो उसका उत्तर आप लिखते हैं कि उसके बाणों से एक हरिण शावक घायल हुआ था और वह घायल हरिण शावक अपनी जान बचाने के लिए कालिदास की गोद में आकर बैठ जाता है, वहां पे आ जाता है। अब कालिदास उसको ले, उसको लेकर मल्लिका के घर जाते हैं और रास्ते में जब वो जात रहे होते तो हरिण शावक की जो रक्त जो गिर रहा होता है, उसकी जो बूंदें गिर रही होती है, उसी बूंदों का अनुसरण करते हुए, उसी टपकते हुए खून को देखते देखते दंतुल मल्लिका के घर पर पहुँच जाता है। ठीक है? आई होप कि आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट अब बढ़ते हैं नंबर थ्री के ऊपर। मल्लिका ने दंतुल को हरिण शावक के लिए हठ न करने के लिए क्यों कहा? वो क्यों ऐसा कहती कि आप इसके लिए हठ मत कीजिए? उत्तर आप लिख सकते हो। दंतुल कालिदास से घायल हरिण शावक लेने पर अड़ा हुआ था। वो कहता है कि मैंने शिकार किया है, यह मेरा शिकार है तो आपको मुझे देना चाहिए। मल्लिका ने दंतुल से कहा कि तुम्हारे लिए घायल हरिण शावक को पाना अधिकार का प्रश्न है, जबकि कालिदास के लिए उसे न देना संवेदना का प्रश्न है। ओके, काल, यहाँ पे मल्लिका कहती है कि तुम अपना हक ले रहे हो कि मैंने शिकार किया तो ये मेरा है तो तुम अधिकार जमा रहे हो, लेकिन कालिदास के लिए एक संवेदना का प्रश्न है। उनको प्राणी के प्रति प्रेम है और जंगल के सभी प्राणी को अपनी परिवार की तरह मानते हैं, तो उनके लिए वो संवेदना का प्रश्न है। इसलिए मल्लिका ने दंतुल को कहा कि अधिकार के प्रश्न से संवेदना का प्रश्न अधिक महत्वपूर्ण है, यानी अधिकार जमाना उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है संवेदना का प्रश्न। जो उनके मन में प्रेम था प्राणियों के लिए, उनके लिए संवेदना थी, वो ममता थी, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए मल्लिका ने दंतुल को हरिण शावक के लिए हठ न करने के लिए कहा। आई होप कि आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं नंबर फोर। कालिदास दंतुल को आप अपराधी न मानने के लिए क्या तर्क देते हैं? कालिदास क्या तर्क देते हैं कि उसको अपराधी नहीं कह सकते, दंतुल ने कोई अपराध नहीं किया है, क्या वजह से? वैसे तो उसने किया था, लेकिन कालिदास को लगता है कि ये अपराध नहीं है। उत्तर आप ऐसे लिख सकते हो। राजपुरुष दंतुल ने जिस क्षेत्र में हरिण शावक का आखेट किया था, आखेट यानी शिकार किया था, उस क्षेत्र में हरिणों का आखेट करना मना था, यानी उस क्षेत्र में मना किया हुआ था, वहाँ का रूल्स रेगुलेशन था जंगल का। राजपुरुष दंतुल बाहर से आया था, इसलिए उसे यहाँ के नियम की जानकारी नहीं थी। कालिदास दंतुल को हरिण शावक का आखेट करने के लिए अपराधी न मानने के लिए यह तर्क देते हैं। वो कहते हैं कि ये बाहर से आया हुआ है, उसको पता नहीं था कि यहाँ पे शिकार नहीं कर सकते, उस क्षेत्र में शिकार करना मना किया गया है, तो उसको जानकारी नहीं थी, इसलिए वो कहते हैं कि जब दंतुल ने हरिण शावक का शिकार किया, उसको आखेट किया, तो उसके लिए हम उसको अपराधी नहीं मान सकते, क्योंकि उसको पता ही नहीं था कि यहाँ पे शिकार करना मना है। ओके, इस ऐसा लॉजिक यहाँ पे कालिदास देते हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। नंबर फाइव है, उज्जैनी की राज्यसभा कवि कालिदास का सम्मान किस तरह करना चाहती है? उज्जैनी की राज्यसभा के लोग तत्पर है कालिदास को देखने के लिए, उनका सम्मान करने के लिए, तो किस तरह करना चाहते हैं? उत्तर आप इस तरह से लिख सकते हो कि उज्जैनी की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति ऋतुसंहार के लेखक कवि कालिदास को जानता है।
सम्राट ने स्वयं ऋतुसंहार पढ़ा है और उसकी प्रशंसा की है। इसके उज्जैनी की राज्यसभा कवि कालिदास को राज कवि का सम्मान देकर उन्हें सम्मानित करना चाहती है। यानी यहाँ पे राजा ने भी खुद ऋतुसंहार को पढ़ा है, राज्यसभा के प्रत्येक व्यक्ति को भी ऋतुसंहार के बारे में पता है, उन्होंने भी सुना है ऋतुसंहार को। तो यहाँ पे प्रत्येक व्यक्ति उनको राजकवि का एक देना चाहती है, उनको सम्मान देना चाहती है, उनको राज्य का राजकवि बनाना चाहती है। तो ऐसे राजकवि का सम्मान देकर उनको सम्मान करना चाहती है। ठीक है, ओके। तो ये थे सारे क्वेश्चंस जो हम इस पार्ट में देख रहे हैं। पार्ट टू के अंदर हम लॉन्ग आंसर्स, फिर आशय स्पष्ट कीजिए और ग्रामर को देखने वाले हैं। ये पार्ट देख लीजिए, समझिए इसको, लर्न कीजिए। दो तीन बार देखोगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि क्या आंसर आप किस तरीके से लिख सकते हो। ठीक है, आई होप कि हमारा ये प्रयत्न आपको पसंद आया होगा। Okay, thank you so much for watching our video. Please like कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। बेल आइकन को क्लिक करना, ऑल नोटिफिकेशन को भी क्लिक करना ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आ जाएगी। This is a future academy. Take care all of you and bye.